हाई फ्रेंड्स मेरा नाम शिवांजली विलाशेके हैं मेरे स्पूल का नाम श्रिमंत राजमाता विजया राजिशिन दे कन्याम विद्याले मैं सवन स्टैंडर्ड में पढ़ती हूँ हमारे हरे एक के शरिण में पाच इंद्रे होते हैं हम उन्हें पंचेंद्रे केते हैं मतलग फाइ सेंसेज इस दुनिया में कहीं ऐसे भी लोग हैं कि जिनके दो और ती सेंसेज अपसेंट हैं जैसे कि रुजवेल, रुजवेल, आइंस्टाइन, हैलोस्किलर फिर भी वो दुनिया के सुपर स्टार हैं एसे ही वर्ड फेमर्स सुपर स्टार की में कहानी अब तुम्हें बताने वाली हूँ जिसका नाम है Stephen Hawkinson मुझे मुझे से ढर नहीं लगता पर मुझे मरर्ने की भी कोई जर्दी नहीं है त्योंकि मुझे मेरे जिंदगी में बहुत कुछ करना बाकी है यह कहना है महान वईञ्यानि Stephen Hawkinson का उनके शरिर का कोई भी अग काम नहीं करता था वो चल नहीं सकते थे, वो बोल नहीं सकते थे, वो कुछ भी कर नहीं सकते थे, फिर भी जीना चाहते थे उनका कहना है कि दुनिया के सभी लोगों का मृत्यूं तो निश्चित है, पर जन और मृत्यूं के बीच हमें केसे जीना चाहिए, वो अतब हम पर निर्बाइब है इंग्लांड में Oxford शोहर में हुआ था उनके माता पिता लंडन में हाईगेट में रेदे थे उनके पिता डॉक्तर और माता हाउस वाइफ थी वो बजपन से ही बहुत इंटेलिजेंट थे उन्हें लोग आइंस्टाइन के कर्पु कारते थे क्योंकि उन्हें मैस में बहुत दिर्जोसी थी उनके जन्द के समय दूसरा विश्वयुद्ध चल रहा था उन्हें जब 17 सार खेते तबी उन्होंने Oxford University में अपनी पढ़ाई खतम करके उन्हें छुटियां मनाने के रिए अपने घर पे आई वह जब स्यूडियों पे चल रहे थे तबी नीचे गिर गए और बेहोश हो गए सभी लोगों ने इस प्रॉब्लम को साधारत समझ कर उस पर ध्यान नहीं दिया यह जब बार-बार होने लगा सभी उन्हें डॉक्तर के पास लेकर गए बुक्तर मेर बोलें एशे बिमारी है वह कभी बीन ठीक नहीं सकती वी नाम है यह इस बिमारी में हमारे इसापरकर पे प्रॉट से काम करना कहों और कर देती लाइ से मेरिक है डामेज हो जाएगा मतलब काम करना छोड़ देगा एसे डॉक्टर ने कहा था यह जब स्रिफन होकिंसन ने सुना तब वो बोले नहीं एसा नहीं हो सकता क्योंकि मुझे मेरे जिंदने में बहुत कुछ करना बाकी है उन्होंने उस विमारी के तरफ ध्यान न देते हुए आग रख़वाँ का वद्दन का देखकर देखते थे धिरे धिरे उनके श्रीängen में काँ करना च्षोड दिया इसलिए उने बि बेस चियर की जरुरत पड़ी यह एसी चियर होती है कि जिसके सामने कंपूर्टर लगा होता है वो उनके आपों को और हातों के कंकणों को देखकर ब पर उस बीमारी ने उनके ब्रेम पर असर नहीं कर पाई क्योंकि उनकी प्रेम पावर ही इतनी जबर趣 awake झी जबर्दसती कि उस बीमारी उस बीमारी उस ब्रेम पर असर नहीं कर पाई उन्होंने Black Hole और के लिए ही आदर्श और प्रेनासान बजती है हम इस कथे से स्टोरी से यह सिखते है कि हमारे जिन्दगी में चाहिए कितनी मी कठी समस्या क्यों ना आए कितनी तुखाने क्यों ना है हम नहीं जुकेंगे हम आगे जाते रहेंगे जैसे कि स्टिफन हॉकिंग सन ने किया यह वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो फिर से खेती हूँ प्लीज लाइब करें शेयर करें और कमेंट में मता देजे यह वीडियो आपको कैसा लगा थैंक झाल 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 चाजuggling और क्रृटर्स तरहां करेंए।